तो अब हम यहाँ पे अपना Greeting Card बनाने जा रहे हैं और Greeting Card बनाने के लिए सबसे पहले जो चीज़ हम करेंगे वो हम ये करेंगे कि हम एक नया डॉक्यूमेंट बनाएंगे। और नया डॉक्यूमेंट बनाने के लिए आप दो तरीके हैं आपके पास, फ़ाइल और फ़ाइल में जाके आप न्यू में जा सकते हैं या इसका शॉर्टकट जो है कंट्रोल प्लस एन वो यूज़ कर सकते हैं। तो जैसा कि मैंने फर्स्ट लेक्चर में बताया था कि आ, आपके पास जो भी इसके ऑप्शंस हैं वो सारे के सारे मैंने बताया था। तो इसके बाद से हम अभी जो यहाँ पे अपना डॉक्यूमेंट बनाने वाले हैं वो उसकी विड्थ हमारी रहेगी 1200 पिक्सल्स बाई 1400 पिक्सल्स। और ये मैं ऐसी अपने मन से कुछ भी साइज़ ले रहा हूँ, ज़रूरी नहीं है कि आप यही साइज़ लें, आप चाहें तो डिफरेंट ओरिएंटेशन में एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं। आप लैंडस्केप में बनाना चाहें तो बना सकते हैं या पोर्ट्रेट ओरिएंटेशन में बनाना चाहें तो वो भी बना सकते हैं। और यहाँ पे बाकी मेरा रेजोल्यूशन जो है वो 72 पिक्सल पर इंचेस है। और अगर आप कोई भी चीज़ ऐसी बना रहे हैं जो कि जिसका यूजेज सिर्फ और सिर्फ ऑनलाइन किसी डिस्प्ले पे देखने के काम आएगा तो रेजोल्यूशन 72 बाय डिफ़ॉल्ट उसका रहता है। और अगर आप कोई चीज़ ऐसी बना रहे हैं जो आप चाहते हैं कि उसे आप प्रिंट करा लें तो प्रिंट का रेजोल्यूशन आप हमेशा 300 से 240 या 300 तक लेके चलते हैं। तो अभी हमें क्योंकि ये सिर्फ स्क्रीन पे देखना है तो हम इसका रेजोल्यूशन 72 ही रहने देंगे। और यहाँ पे मेरा बैकग्राउंड कलर जो है वो मैं वाइट रखूँगा और बाकी सारी चीज़ें आप बाय डिफ़ॉल्ट छोड़ सकते हैं। आपको बस विड्थ, हाइट और रेजोल्यूशन देखना है और मैं यहाँ पे ओके करता हूँ। तो ये हमारा डॉक्यूमेंट Photoshop ने ओपन कर दिया है, नया बना दिया है डॉक्यूमेंट। अब इसमें हम अपने जो भी पिक्चर एलिमेंट हैं हम वो एक एक करके डालना शुरू करेंगे। तो जो ग्रीटिंग आज हम बना रहे हैं वो क्रिसमस की ग्रीटिंग रहेगी। तो चलिए हम सबसे पहले अपना जो भी पिक्चर है, स्टॉक इमेजेस हैं, वो ओपन करते हैं। तो, तो जो पहली स्टॉक इमेज मैं यूज़ करूँगा वो हमारा बैकग्राउंड रहेगा। ये बहुत ही बेसिक डिज़ाइन रहेगा और बहुत ही बेसिक Greeting Card रहेगा। इसमें कुछ भी बहुत ज़्यादा नहीं रहेगा। मैं ऐसा कुछ भी बनाना नहीं चाहता हूँ जो थोड़ा सा हार्ड हो जाए या, इसलिए ये बहुत ही एंट्री लेवल और बहुत ही बेसिक रहने वाला है। तो ये मैंने अपना बैकग्राउंड यहाँ पे ओपन कर लिया और सिंपली अगर मेरे को इसको अपने डॉक्यूमेंट में ले जाना है तो मैं इसे अपना मूव टूल से उठाऊँगा और मैं अपने जो भी हमारा अनटाइटल्ड वन जो डॉक्यूमेंट है, हमारा जो मेन वर्किंग डॉक्यूमेंट है, मैं उसके ऊपर ले जाऊंगा और फिर मैं अंदर इस डॉक्यूमेंट के अंदर लाके इसे ड्रॉप कर दूंगा। तो आप देख सकते हैं इसने मेरा बैकग्राउंड यहाँ पे डाल दिया।
अब क्योंकि जो हमारा बैकग्राउंड इमेज था वो बहुत ही बड़ा है और हमारी जो वर्किंग डॉक्यूमेंट है वो बहुत, उसका साइज़ छोटा है, तो ये काफ़ी एक सिर्फ एक पोर्शन शो कर रहा है हमारे बैकग्राउंड इमेज का। तो उसके लिए हम एक काम कर सकते हैं, हम इसको छोटा कर सकते हैं। तो उसको छोटा करने के लिए मैं जाऊंगा यहाँ पे एडिट में जाके मैं इसको फ्री ट्रांसफॉर्म में जाऊंगा और फ्री ट्रांसफॉर्म में मैं जैसे ही जाऊंगा आप देख सकते हैं इसने मुझे आजू बाजू एक बॉक्स बना के दे दिया है। और इस बॉक्स को मैं अगर मूव करूंगा तो ये मैं इसे छोटा और बड़ा कर सकता हूँ। तो पहले तो मैं जूम आउट करूँगा। जूम आउट के लिए मैं कंट्रोल और माइनस का यूज़ कर रहा हूँ और थोड़ी देर के लिए मैं लेयर्स के पैनल को यहाँ पे डॉक कर देता हूँ। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे हमारा जो है ट्रांसफॉर्म का बॉक्स आपको शो कर रहा है Photoshop. तो अगर मैं चाहूँ तो मैं कोई भी एज पे जाके इसको ड्रैग करके छोटा बड़ा कर सकता हूँ। और तो मैं यहाँ पे आता हूँ और अगर मैं इसको करूँगा तो आप देख सकते हैं मैं बिना किसी प्रोपोर्शन के छोटा बड़ा कर रहा हूँ। पर अगर मैं शिफ्ट प्रेस करके ये चीज़ करता हूँ तो आप देख सकते हैं ये हमेशा प्रोपोर्शन में काम करेगा। तो मैंने यहाँ पे अपना बैकग्राउंड लगा दिया है। अब दूसरा जो हम फाइल अपनी ओपन कर रहे हैं वो है हमारी, हमारा क्रिसमस ट्री का फाइल। और ये फाइल मैंने एक बहुत ही फेमस साइट है डेविएंट आर्ट, यहाँ से आप उस पर जाके अपना अकाउंट बना सकते हैं, या तो फिर आप नहीं बनाना चाहते हैं तो आप वहाँ से स्टॉक इमेजेस जो फ्री टू यूज़ रहती हैं आप वो वहाँ से ले सकते हैं। और भी काफ़ी स्टॉक इमेजेस की साइट है जहाँ जो आप विज़िट कर सकते हैं। तो यहाँ मैंने अपना जो भी क्रिसमस ट्री है ये ऑलरेडी पीएनजी इमेज थी और इसका बैकग्राउंड ऑलरेडी हटाया हुआ है, तो मुझे इसमें मेहनत करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। पर अगर आप कोई ऐसी चीज़ बनाना चाहते हैं जो जिसके स्टॉक इमेज में उसका बैकग्राउंड है, तो आप उसके लिए कोई भी हमारा जो सिलेक्शन टेक्निक थी, जो हमने अपना क्विक सिलेक्शन मैजिक वैंड से देखा था सिलेक्ट करने की टेक्निक, आप वो यूज़ करके इसको आराम से आप बैकग्राउंड इसका हटा सकते हैं। तो मैं इसको भी अब अपने वर्किंग डॉक्यूमेंट में ले जाता हूँ और ये भी हमारा काफ़ी बड़ा था तो मैं इसे भी छोटा कर लेता हूँ। अगर आप ट्रांसफॉर्म एडिट से नहीं जाना चाहते हैं तो उसका शॉर्टकट है वो है कंट्रोल टी। तो आप जैसे ही कंट्रोल टी प्रेस करेंगे तो आपको ये ट्रांसफॉर्मेशन, ट्रांसफॉर्म का बॉक्स दे देगा और मैं इसे फिर से शिफ्ट प्रेस करके मूव कर रहा हूँ। तो मैंने अपना ये क्रिसमस ट्री यहाँ ला दिया।
उसके बाद से हम अपना जो यहाँ पे नेक्स्ट इमेज ओपन कर रहे हैं वो हमारे सेंटा क्लॉज की रहेगी। और सेंटा क्लॉज की जो इमेज है इसमें हमारे पास जो है हमारा बैकग्राउंड भी है और मुझे चाहिए कि मैं सिर्फ इस सेंटा क्लॉज को काट के अपने वर्किंग डॉक्यूमेंट में ले जाऊँ। तो उसके लिए मैं क्या करूँगा, मैं सबसे फास्ट और जो हमारा इजी मेथड है क्विक सिलेक्शन का, मैं वही वो अप्लाई करूँगा। मैं सबसे पहले ब्रश का साइज़ थोड़ा सा बड़ा कर लूँगा और मैं हमारे सेंटा क्लॉज को, क्योंकि इस इमेज में जो हमारा सेंटा क्लॉज है और हमारा बैकग्राउंड है उसमें बहुत काफ़ी ज़्यादा सेपरेशन है, तो ये बहुत अच्छा काम करेगा इस, इस जगह पे। आप देख सकते हैं ये एकदम एक्यूरेट सिलेक्शन कर रहा है। तो हम इसे धीरे-धीरे पूरा हमारा सिलेक्शन बना लेते हैं। तो ये हमने हमारा रफ सिलेक्शन बना लिया है और मैं अब इसे यहाँ से सिंपली राइट क्लिक करूँगा और मैं यहाँ पे इसको फेदर दूँगा। फेदर जो भी हमारी हार्ड एज रहेगी, जो भी कट करने के टाइम हो सकता है हमारी कुछ हार्ड एज बच जाए, तो उसके लिए हम यहाँ पे इसको जो भी सिलेक्शन है उसको हल्का सा फेदर कर देंगे। तो हम इसको वन पिक्सल, अराउंड वन पिक्सल का फेदर दे देते हैं। और यहाँ पे कुछ एरियाज़ हैं जो सिलेक्टेड नहीं हैं, तो मैं इन्हें इसके ऊपर पेंट करके वापस से सिलेक्ट कर लूँगा। अब अगर आपके साथ कुछ ऐसा होता है कि कोई एरिया है जो गलती से ज़्यादा सेलेक्ट हो जाए, जैसे कि ये बैकग्राउंड हो गया, तो आप ये माइनस वाले टूल पे जाके आराम से इसे वापस पेंट कर सकते हैं और ये वो सारा एरिया डिसलेक्ट कर देगा। तो मैंने यहाँ पे ये सिलेक्शन बना लिया है और मैं अब सिंपली यहाँ पे राइट क्लिक करूँगा और ये लेयर वाया कॉपी कर दूँगा और मैं इसे भी अपने वर्किंग डॉक्यूमेंट में ले आऊँगा। इसे भी मैं ट्रांसफॉर्म कर लेता हूँ। आप देख सकते हैं कि हमारे जितने भी एलिमेंट्स थे हमारे Greeting Card के, वो सारे के सारे इस डॉक्यूमेंट के अंदर आ गए हैं और अब हम इसे अपना फाइनल टच देना शुरू कर सकते हैं। तो सबसे पहले जो चीज़ हमें दिख रही है वो ये है कि हमें ये जो भी क्रिसमस ट्री है इसका एक नीचे शेडो डालना है, क्योंकि ये ऐसा लग रहा है कि ये हवा में तैर रहा है। तो उसके लिए जैसा कि मैंने आपको बताया था, ड्रॉप शेडो के लिए आप सिंपली लेयर स्टाइल में जाएंगे और आप इसे ड्रॉप शेडो कर देंगे। ड्रॉप शेडो का मैं एंगल ऐसा रख रहा हूँ कि हमारी जो शेडो बने वो नीचे साइड बने, और मैं इसका डिस्टेंस बढ़ा दूंगा थोड़ा सा और ये स्प्रेड में बढ़ा रहा हूँ।
थोड़ा सा मैं बस आपको इतना करना है कि थोड़ा सा ये रियलिस्टिक लगने लगे कि थोड़ा सा हमारी शेडो दिखे। ऐसा ऐसा नहीं लगना चाहिए कि हमारा कोई भी चीज़ हवा में तैर रही है। तो ये मैंने यहाँ शेडो बना दी है और आप देख सकते हैं अब ये मैं शेडो को थोड़ी देर के लिए ऑफ कर रहा हूँ और देख सकते हैं ये पहले से ज़्यादा अच्छा लगने लगा है। इसके बाद से जो हमारा नेक्स्ट है वो है हमारा सेंटा क्लॉज। और अगर मैं इसको जूम इन करूँगा तो आप देख सकते हैं कि जो हमारा सेंटा क्लॉज का जो हमने सिलेक्शन बनाया था उसमें थोड़ा सा हमारा बैकग्राउंड का जो भी ब्लैक पार्ट है वो शो कर रहा है। तो इसको हटाने के लिए हम एक काम कर ये कर सकते हैं कि हम सेंटा क्लॉज की जो हमारी लेयर है उसमें एक इनर ग्लो ऐड कर दें, उसे कर देगा। तो हम इस पर डबल क्लिक करते हैं और हम इसे थोड़ा सा मूव करते हैं और हम अब यहाँ पे इनर ग्लो अप्लाई करते हैं। तो आप देख सकते हैं जैसे मैंने इनर ग्लो अप्लाई किया ये ब्लैक वाला जो पार्ट था वो थोड़ा फेड हो गया। अब अगर मैं इसकी ओपेसिटी बढ़ाऊंगा तो आप देख सकते हैं कि पूरा का पूरा वो ब्लैक वाले से उसने ब्लैक लाइन को वो हटा दिया है। और हम इसको साइज़ अपना थोड़ा सा बढ़ा के थोड़ा सा ग्लो वाला इफेक्ट डाल सकते हैं। ऐसे ही अगर हम इसमें एक आउटर ग्लो डाल देंगे तो शायद वो और अच्छा लगे। तो आप देख सकते हैं जैसे ही मैंने यहाँ आउटर ग्लो डाला तो ये सेंटा क्लॉज हमारा ग्लो करने लगा। तो आप ये इफ़ेक्ट यूज़ कर सकते हैं और मैं इसे ओके कर देता हूँ। तो आप देख सकते हैं कि ये अब ये काफ़ी अच्छा दिख रहा है। और अब हमें एक चीज़ और करनी है कि हमें इसके नीचे कुछ एक ऐसा कलर डालना है जिससे ये लगे कि ये कोई हमारा कुछ प्लेटफॉर्म पे है या कुछ ऐसी जगह पे है। तो उसके लिए मैं सिंपली अभी के लिए मैं एक हमारा बैकग्राउंड कलर यूज़ करने वाला हूँ। मैं वाइट यूज़ कर लेता हूँ। अब हुआ ये कि मैंने जो लेयर बनाई अपनी बैकग्राउंड की, वो लेयर मेरी जो भी हमारी बैकग्राउंड ये बुके वाली इमेज है इसके नीचे है, और क्योंकि ये इसके नीचे है तो इसलिए ये शो नहीं कर रही है। तो मैं इस लेयर को सिंपली उठा के इस हमारे जो बैकग्राउंड बुके की लेयर है इसके ऊपर डाल दूंगा। तो अब आप देख सकते हैं कि ये शो हमारा करने लगा है। और जो भी हमारा अनवांटेड एरिया है वो मैं इरेजर से इसे इरेज कर दूंगा। तो ये हमारा हो गया जो भी हमारा बैकग्राउंड चाहिए था। और आप देख सकते हैं अब ये जो बैकग्राउंड हमारा है वो डालने के बाद ये जो हमारी शेडो है वो थोड़ी अनरियलिस्टिक लग रही है। तो मैं इस शेडो को वापस से एडिट करने के लिए इस पर डबल क्लिक करूँगा और ये हमारा वापस से शेडो का पार्ट, शेडो का ऑप्शन खुल जाएगा। और इसके यहाँ पे मैं हमारा साइज़ जो है वो मैं थोड़ा सा हल्का सा बढ़ा के मैं इसका डिस्टेंस थोड़ा सा कम कर दूंगा। तो इसके बाद जो हम यहाँ पे करने वाले हैं वो हम ये करेंगे कि हम यहाँ पे अपना जो भी मैरी क्रिसमस है हम वो लिखने वाले हैं। तो उसके लिए मैं क्या करूँगा, सबसे पहले तो मैं अपने सबसे टॉप जो लेयर है पैनल में हमारी लेयर है उसके उसके वहाँ पे आ जाते हैं और हम वो सेलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद से हम हमारा यहाँ पे टाइप टूल सेलेक्ट करते हैं और फिर यहाँ पे हम क्लिक करते हैं। तो आप देख सकते हैं ये अभी बाय डिफ़ॉल्ट Photoshop जो आपको फ़ॉन्ट साइज़ देता है वो 12 पॉइंट्स का रहता है। तो आप इसे क्लिक करके इसे बड़ा कर लें। और मैं यहाँ पे अभी लिखने जा रहा हूँ मैरी क्रिसमस। तो मैं इसे अप्लाई कर देता हूँ और मैं इसे मूव टूल से मूव कर देता हूँ। तो ये हमारा हो गया टाइप जो भी हम। तो यहाँ हम जो इससे करने वाले हैं वो हम ये करने वाले हैं कि हम इसे थोड़ा सा ट्रांसफॉर्म करने वाले हैं। तो मैं इसे थोड़ा सा और बड़ा कर देता हूँ। और मैं चाहता हूँ कि ये दो लाइन में रहे, तो मैं इसे नीचे कर देता हूँ। और मैं इसका ओरिएंटेशन जो है वो हम लेफ़्ट अलाइन कर देते हैं। अब हम इसका फ़ॉन्ट जो है वो चेंज करने वाले हैं। तो फ़ॉन्ट के लिए मैं यहाँ पे कोई अच्छा सा फ़ॉन्ट यूज़ करने वाला हूँ। और जो फ़ॉन्ट हम कलर यहाँ यूज़ करने वाले हैं वो सिंपली मैं कोई ऐसा कलर यूज़ करूँगा जो कि अभी के लिए हम यहाँ पे रेड यूज़ कर लेते हैं। तो ये बन गई हमारी बेसिक Photoshop में ग्रीटिंग का जो हमारा Project है, ये हमने वो अब कंप्लीट कर लिया है। आप और कुछ लिखना चाहें तो आप वो ऐड कर सकते हैं, या आप कोई भी मैसेज डालना चाहें तो वो डाल सकते हैं। तो आप सिंपली बहुत ही कम टाइम में और बहुत ही बेसिक नॉलेज के साथ ये Greeting Card बना सकते हैं। इसमें जो भी हमने यूज़ किया है वो सिंपली हमने सिलेक्शन टेक्निक यूज़ की है और हमने कुछ लेयर स्टाइल यूज़ किया है। उसके अलावा हमने इसमें कोई भी एडवांस ऐसी चीज़ यूज़ नहीं की है जो कि बहुत भारी चीज़ है। तो आप इसे सिंपली बना सकते हैं।
तो ये हो गया हमारा आज का लेक्चर थ्री और हमारे लेक्चर थ्री का हमने जो हमारा Project पार्ट था वो हमने कंप्लीट कर लिया है। अब मैं आपको लेक्चर फोर में जब भी मिलूँगा तो हम कुछ नया सीखेंगे। तब तक के लिए खुदा हाफिज़ और मैं आपसे अब लेक्चर फोर में मिलूँगा।